इसी संघर्ष के कारण चाल्स प्रथम ने 11 साल तक संसत की बैठक नहीं बुलाई पर सन 1640 में एक पडोसी देश के विरुद्ध युद्ध होने से राजा का खजाना खाली हो गया था युद्ध के लिए नय कर लगाने थे जिसके लिए उसे संसत को बुलाना पड़ा लेकिन संसत ने राजा और उसके मंत्रियों की ताना शाही पर नियंतरण करने का फैसला किया और मंत्रियों तथा अधिकारियों को दंड सुना दिया इसके साथ ही राजा के समर्थकों और संसत के बीच ग्रीह युध शुरू हो गया जो पाँच वर्षों तक चला इस ग्रिह युद्ध में ओलिवर क्रॉम्वेल ने संसत का नेत्रित्व किया और राजा के खिलाफ लोगों की एक सेना तयार की सन 1649 में चार्ल्स पराजित हुआ और उसे संसत द्वारा मृत्यू दंड दिया गया चार्ल्स की मृत्यू के बाद इंगलेंड में गड़तंत्र इस्थापित किया गया जिसमें राजा के लिए कोई स्थान नहीं था यह गड़तंत्र केवल 11 वर्षों तक चला क्योंकि ओलिवर क्रॉम्वेल खुद एक तानाशाह के रूप में काम करने लगा था क्रॉम्वेल के मरने के बाद संसद ने चार्ल्स प्रथम के बेटे चार्ल्स दृतिय को राजा बनने के लिए आमंत्रित किया चार्ल्स दृतिय और उसके उत्राधिकारी जेम्स दृतिय ने फिर से निरंकुष शाषन प्रणाली की ओर लोटने का प्रयास किया संसद ने एक बार फिर राजा की बढ़ती तानाशाही को रोकने के लिए कोशिश शुरू की सन 1688-89 में संसद ने जेम्स दुतिय की बेटी मेरी दुतिय और उसके पती विलियम ओफ ओरेंज को इंग्लेंड की गद्दी संभालने के लिए न्योता दिया साथ में संसद ने शाषन व्यवस्था के बारे में कई शर्तें रखी जिसे मेरी ने मान लिया जैसे कानून बनाना या रद्द करना संसद की सम्मती से ही हो बिना संसद की सम्मती के कोई नया कर न लगे नहीं सेना का विस्तार हो संसत सदस्यों के चुनाव में राजा हस्तशेप ना करे तथा संसत में कहीं किसी बात के लिए किसी भी सदस्य को सजा न दी जाए संसत की बैठके नियमित रूप से हूँ संसत की ऐसी शर्तों को मान कर मेरी दुतिय इंगलेंड की रानी बनी और विलियम राजा बना यह सब बदलाव बिना लड़ाई जगडे और खून बहाय हुआ इसलिए इस बदलाव को ग्लोरियस या ब्लडलेस रेवल्यूशन गौरव पूर्ण या रतहीन क्रांती कहा गया निरंकुष राज की जगह जो नई विवस्था बनी उसे समवैधानिक राजतंत्र कॉंस्टिटूशनल मुनार्की कहते हैं इस विवस्था में प्रजा को कई अधिकार दिये गए जैसे अभिवेक्ति और संगठन की स्वतंत्रता कानूनी प्रक्रिया के तहत ही गिरफतारी होना वो सजा मिलना आदी समवैधानिक राजतंत्र में किसी न किसी प्रकार से लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों की एक सभा होती है जो राजा के कामकाज की समीक्षा करती है और अन्य तरीकों से उसकी मनमानी पर रोक लगाती है इसे हम लोगतंत्र की स्थापना की ओर एक चरण या पुरानी वर नई व्यवस्थाओं के बीच एक समझोता मान सकते हैं इंग्लेंड में लोगतंत्र के प्रयासों के दो महत्वपूर्ण पहलू थे पहला राजाओं के अधिकारों पर नियंत्रन और उनकी निरंकुष्टा की जगह चुने गए प्रतिनिधियों का शासन लाना दूसरा पक्ष था चुनाओं की प्रक्रिया में सब लोगों की भागीदारी 18 सदी में धीरे धीरे संसत के प्रति जिम्मेदार मंत्री मंडल की व्यस्था बनी 19 सदी के अंत में वोट देने का अधिकार मजदूरों को भी मिलने लगा आगे चल कर 20 सदी में महिलाओं को भी वोट देने का अधिकार मिला इस तरह यह लोकतांतरिक बदलाओं पूरा होने में 250 वर्षों से भी अधिक समय लगा